Hello guys, welcome back to our YouTube channel agriculture and GK. Myself Anjali Namdev और हम आज बात करेंगे एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो कि एमसीक्यू हैं और आपको इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। FCI AGM के आपके एग्ज़ाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे ये क्वेश्चन, तो आप इनको एंड तक वीडियो देखना ना भूलें। इसके अलावा यदि आप हमारे चैनल में नए हैं और आपने अभी तक हमारे वीडियो को, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो, और यदि आपने अभी तक हमारे एप्लीकेशन एग्रीकल्चर एंड जीके के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप इस एप्लीकेशन को अभी गूगल प्ले स्टोर में जाकर इसको इंस्टॉल करें। और यहाँ पे आपको फ्री में ई बुक्स दी गई हैं जिन्हें आपको डाउ-, आप डाउनलोड करके इनको ऑफलाइन भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा एग्रीकल्चर एंड जीके के कुछ कोर्सेज़ को लॉन्च कर दिया गया है जिसे आप परचेस कर सकते हैं, उनकी test series को परचेस कर सकते हैं। बाकी के course जो लॉन्च नहीं हुए हैं वो लॉन्च करने की तैयारी है। सो, आप अभी यदि अभी तक आपने अभी हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप गूगल प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड करें। सो, हम स्टार्ट करेंगे आज का जो हमारा टॉपिक था एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस के बारे में, तो इनको हम देखेंगे आज। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है the culturable command area hectares of the medium irrigation scheme has been fixed by the planning commission as lying between. मतलब बता रहे जो कल्चरेबल कमांड एरिया है, मतलब हेक्टेयर में जो एरिया है वो मीडियम इरिगेशन स्कीम के अंडर पे प्लानिंग कमीशन में उसको एरिया को डिसाइड किया था कितनी, अ, कितने के बीच में। तो जो मीडियम इरिगेशन जो प्रोजेक्ट था, स्कीम था, वो 2000 से 10,000 हेक्टेयर में इसको लिया गया था, है ना। एंड then आपका जो सेकंड क्वेश्चन is है वो है the culturable command area in hectares of the minor irrigation is scheme has been fixed by the planning commission less than. तो वही बता जो कल्चरेबल कमांड एरिया को फिक्स किया गया था किस लिए, अब माइनर इरिगेशन स्कीम के लिए। यहाँ पे था हमारा मीडियम इरिगेशन स्कीम के लिए, यहाँ माइनर इरिगेशन स्कीम के लिए फिक्स किया था प्लानिंग कमीशन को। अ, प्लानिंग कमीशन ने 2000 हेक्टेयर लेस देन, है ना, इससे कम के, अ, एरिया को, अ, फिक्स किया था। एंड then हम जो थर्ड क्वेश्चन हम बात करेंगे, नाफेड is connected with, जो नाफेड है, ठीक है, वो किससे कनेक्ट है। फॉर आपको जो ऑप्शन दिया है agricultural marketing, animal husbandry, conservation of fuels, agricultural implements. तो जो नाफेड है वो एक मार्केटिंग से बेस्ड है, तो आपका जो ये है वो एग्रीकल्चरल मार्केटिंग, इसका क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर फोर है the largest wheat producing state in India. India में सबसे ज़्यादा वीट का प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन है? लार्जेस्ट तो आपका ऑप्शन दिया है ए एमपी, यूपी, हरियाणा, पंजाब। तो जो वीट के लिए ला, लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट है इंडिया में वो है UP. The number of regulated agricultural marketing at the end of 1950 to 51 was, जो रेगुलेटेड एग्रीकल्चरल मार्केट है और 1950 टू 51 में कितने थे उस टाइम पे थे 265 थे। 265 यहाँ पे ऑप्शन दिया 375, 475, 575। इसका आंसर होगा 265 थे 1950-51 में बात करें कि रेगुलेटेड एग्रीकल्चर मार्केट की। एंड then जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो है एगमार्क इज. तो एगमार्क सभी लोग जानते हैं ये किस लिए दिया जाता है। आपको ऑप्शन दिया है regulated agriculture market, agriculture market को रेगुलेटेड के लिए, फार्मर्स कोऑपरेटिव के लिए, सी जो है a quality guarantee attempt for attempt for commodities like eggs, ghee, honey etcetera. And जो ऑप्शन नंबर डी है वो है a corporate cooperative for egg production. तो जो एग मार्क है आपको जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हैं उनकी क्वालिटी की गारंटी को uh, करने के लिए दिया जाता है ना, क्वालिटी को बताने के लिए, लाइक एग की, घी की, है ना, उसके लिए दिया जाता है एग मार्क, ठीक है। एंड then जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है the industrial policy statement encourage. जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी स्टेटमेंट है 1977 में वो एनकरेज किसको किया एनकरेज? पब्लिक सेक्टर यूनिट्स को, प्राइवेट सेक्टर यूनिट्स को, मल्टीनेशनल्स को, स्मॉल स्केल और कॉटेज इंडस्ट्री। जो हमारा इंडस्ट्रियल पॉलिसी स्टेटमेंट आया था 1977 में, उसका जो मेन एम था वो स्मॉल स्केल और कॉटेज इंडस्ट्री को बढ़ावा देना था, ठीक है। जो हम नेक्स्ट बात करेंगे क्वेश्चन नंबर एट की, वो है the Hazari committee reported in 1967 pointed out the misuse of. जो हजारी कमेटी ने रिपोर्ट किया था 1967 में मिसयूज ऑफ, किसके मिसयूज से? फर्स्ट ऑप्शन दिया है industrial licence, rural credit, foreign aid और बैंक डिपॉजिट। सो इसका जो आंसर होगा वो इंडस्ट्रियल लाइसेंस से रिलेटेड, इसके मिसयूज पे रिपोर्ट उन्होंने किया था, ठीक है। The creation of core sector and a joint sector was proposed by the, so जो क्रिएशन है कोर सेक्टर का एंड अ जॉइंट सेक्टर का किसके द्वारा प्रपोज किया गया था? फर्स्ट आपको दिया industrial policy resolution 1956, Dutt committee, industrial policy statement 1980, Hazari committee. तो इसका आंसर होगा दत्त कमिटी, ठीक है, इन्हें प्रपोज किया था क्रिएशन ऑफ कोर सेक्टर्स को। And then question number ten जो है वो the core sector does not include, जो कोर सेक्टर है वो इंक्लूड नहीं है, किस पे इंक्लूड नहीं है? डिटर्जेंट्स में, आयरन और स्टील में, पेट्रोलियम में, कुकिंग ऑयल में। तो किसमें इंक्लूड नहीं है ये? डिटर्जेंट्स में। बाकी इनमें आयरन, स्टील, पेट्रोलियम और कुकिंग ऑयल में, कुकिंग कोल में ये इंक्लूड है ना, तो इसमें इंक्लूड नहीं है डिटर्जेंट्स में।
ओके, क्वेश्चन नंबर 11 की बात करेंगे। The concept of joint sector implies cooperation between, जो कंसेप्ट है जॉइंट सेक्टर इम्प्लाइज का कॉपरेशन बिटवीन, तो वो क्या है? देखिए ए ऑप्शन दिया है स्मॉल स्केल और large and large industry, domestic and foreign scale industry, state government and scale sector industries enterprises, and then public sector and private central government. तो इसका आंसर होगा public sector and private central government. अब क्वेश्चन नंबर 12 जो है वो बोल रहे हैं the number of industries reserve for the public sector has been reduced by the July 1991 industrial policy from 17 to. So वही बता रहे कि जो, अ, नंबर ऑफ इंडस्ट्री है रिजर्व के लिए पब्लिक सेक्टर में वो 1991 में रिड्यूस हो गई। कहाँ से रिड्यूस हो गई? 17 से 8 पे पहुँच गई। कहाँ से पहुँच गई? 17 टू 8। इसका आंसर होगा 8, ठीक है। अब मल्टीनेशनल इज, मल्टीनेशनल क्या है? इज आ, इज तो a company establish visited many country, एक कंपनी जो कि बहुत सारी कंट्री में विजिट करती है, एस्टेब्लिश्ड है। A person who has with foreign assistance, मतलब कि एक पर्सन जो कि फॉरेन असिस्टेंस है के साथ है। A company operating in developing many countries, एक कंपनी जो कि डेवलपिंग की बहुत सारी जो डेवलपिंग कंट्री है उस पर काम कर रही हो, ऑपरेट कर रही हो। And international body to help many countries. तो जो इसका आंसर होगा वो होगा a company operating in developing many country. तो जो मल्टीनेशनल है वो ये है कि एक कंपनी जो कि ऑपरेट कर रही है मैनी डेवलपमेंट कंट्री, डेवलपिंग कंट्री को। क्वेश्चन नंबर 14 है the prices of products of public sectors enterprises should be. जो प्राइसेस ऑफ प्रोडक्ट है पब्लिक सेक्टर के एंटरप्राइज है शुड बी होना चाहिए highly remunerated, lower than the cost incurred, able to achieve the social objective and none. तो इसका जो आंसर होगा able to achieve the social objective, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है the all India Khadi and village industry board was set up during the, जो जितने भी इंडिया खादी और विलेज इंडस्ट्री बोर्ड हैं वो सेटअप किए गए थे किस दौरान पे? तो फर्स्ट प्लान पे ये इनको सेटअप किया गया था। ऑप्शन दिया first plan, second plan, third plan, fourth plan. तो इसको सेटअप किया गया था फर्स्ट प्लान में। तो the all India Khadi and village industry was setup during the first plan, ठीक है। S I D O is related to development of, तो एस आई डी ओ जो है, ठीक है, वो किससे रिलेटेड है? स्टील इंडस्ट्री से, स्मॉल इंडस्ट्री से, शुगर इंडस्ट्री से और सोप इंडस्ट्री से, सोप इंडस्ट्री से। तो ये है कि स्मॉल इंडस्ट्री से।
एंड देन नेक्स्ट बनेंगे 17 जो क्वेश्चन है वो ये है, the most important small scale industry in India is the, जो स्मॉल, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है इंडिया में वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो कौन सी है? क्या jute industry, handloom industry, textile industry, paper industry? तो इसका आंसर आएगा हैंडलूम इंडस्ट्री जो है इंपॉर्टेंट है small scale industry in India. फिर the monopolies and restrictive trade practices commission was setup in, जो मोनोपोलीज और रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस है कमीशन के द्वारा सेटअप कब की गई थी? 1970 में, 75 में, 80 में और 85 में। तो ये आंसर आएगा 1970 में। Fiscal policy is connected with, जो फिस्कल पॉलिसी है वो कनेक्टेड है किसके साथ कनेक्टेड है? पब्लिक रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर से, एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट से, पॉपुलेशन कंट्रोल से एंड इश्यू ऑफ करेंसी से। तो फिस्कल जो पॉलिसी है वो कनेक्ट है पब्लिक रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर से, इससे कनेक्टेड है। जो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे question number 20, the most important source of public revenue is, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है पब्लिक रेवेन्यू का वो क्या है? आपको ऑप्शन दिए हैं taxes, interest, licence fee and dividend and profit. इसका आंसर होगा टैक्सेस। जो टैक्सेस हैं, टैक्स लगता है, कर लगता है, वो इम्पोर्टेंट सोर्स है पब्लिक रेवेन्यू का। 21 जो क्वेश्चन है, out of the following which one contribute the minimum amount to the government tax revenue. So वही बता रहे कि इन सभी में, इन सब में हमको ये देखना है कि इन सब में कौन जो है सबसे कम अमाउंट में गवर्नमेंट टैक्स को रेवेन्यू करता है। एक्साइज, कस्टम, इनकम टैक्स और यह है वेल्थ टैक्स। तो इसका आंसर आएगा वेल्थ टैक्स। ठीक है, इनमें से जो वेल्थ टैक्स है वो गवर्नमेंट टैक्स रेवेन्यू में मिनिमम अमाउंट कंट्रीब्यूट करता है। And then which of the following is the major source of government revenue, इनमें कौन सा जो है मेजर सोर्स है गवर्नमेंट रेवेन्यू का? आपको ऑप्शन दिया indirect tax, direct tax, dividends and profits and interest. तो इसका आंसर होगा indirect tax. Question number 23 की बात करेंगे, which of the following is not a central government tax. इसमें कौन सा जो टैक्स है वो सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है customs, income tax, corporation tax और लैंड रेवेन्यू। इसमें जो है ये जो लैंड रेवेन्यू है वो सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स नहीं है। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करेंगे, in a developing economy there is a case for, जो डेवलपिंग इकोनॉमी है उसका केस है regressive taxation, proportional taxation, no taxation और प्रोग्रेसिव टैक्सेशन। जो डेवलपिंग इकोनॉमी है उसके केस में क्या है, प्रोग्रेसिव, अ, टैक्सेशन है, प्रोग्रेसिव टैक्सेशन।
Finance commission is appointed at expiry of fill in the blanks year और अर्लियर। जो फाइनेंस कमीशन है वो अपॉइंट किया गया था कब, एक्सपायरी ऑफ, अ, कितने एक्सपायरी ईयर में, इन अर्लियर, तो फाइव, फाइव ईयर में ये किया गया था finance, finance commission appointed. The Reserve Bank of India was established in, in हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, आरबीआई है, वो कब इस्टेब्लिश किया गया था? ऑप्शन दिए हैं 1920, 1923, 35 एंड 47। तो इसका आंसर होगा 1935 में जो इस्टेब्लिश किया गया था आरबीआई को, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को। एंड देन नेक्स्ट बात करेंगे कि जो आरबीआई था उसको नेशनलाइज कब किया गया, 74 में, 49 में, 51 में, 35 में। तो 35 में तो ये इस्टेब्लिश्ड हुआ। अब इसका जो ऑप्शन है वो होगा 1949 में इसको नेशनलाइज किया गया। The central banking functions in India are performed by the Central Bank of India, State Bank of India, Reserve Bank of India and Punjab National Bank. जो सेंट्रल बैंकिंग फंक्शंस हैं इन इंडिया में वो परफॉर्म किए गए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। The RBI has helped to finance India's foreign trade through, जो आरबीआई है वो हेल्प करता है इंडियाज फॉरेन ट्रेड में थ्रू नाबार्ड के through, State Bank of India, IDBI, EXIM bank. So ये जो फॉरेन की ट्रेड की जो फाइनेंस में हेल्प करता है आरबीआई वो है एग्जिम, एग्जिम बैंक के थ्रू। ठीक है। RBI has been following the policy of, मतलब कि आरबीआई की जो पॉलिसी है वो कौन-कौन सी है, क्या पॉलिसी है, control monetary expansion, unrestricted monetary contraction, unrestricted monetary expansion और कंट्रोल्ड मॉनेटरी कंट्रैक्शन। तो इसका जो, अ, पॉलिसी है वो है कंट्रोल्ड मॉनेटरी कंट्रैक्शन। नेक्स्ट बात करेंगे 31 की क्वेश्चन की। The RBI method of credit control may be broadly divided into two parts. जो आरबीआई की मेथड है वो क्रेडिट कंट्रोल में वो हो सकती है किस कितने पार्ट में डिवाइड हो सकती है। फर्स्ट है open and close, monetary and fiscal, rural and urban और क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। जो आरबीआई की मेथड है क्रेडिट कंट्रोल में वो दो पार्ट में डिवाइड होगी, वो है क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव। ठीक है। एंड द नेक्स्ट बात करेंगे 32 के ऑप्शन क्वेश्चन की। RBI use the following instruments for quantitative control of credit. जो आरबीआई का यूज़ करते हैं किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं क्वांटिटेटिव कंट्रोल ऑफ क्रेडिट में। सो फर्स्ट दिया है cash requirement ratio, CRR, statutory liquid ratio, SLR, SLR, open market ratio, ठीक है, मार्जिन रिक्वायरमेंट्स। इसमें ऑप्शन दिया 1 और 2, 2 और 3, 1 2 3 एंड ऑल ऑफ देम। तो ये जो इसका आंसर होगा 1 2 3। ठीक है, इसके क्या होंगे अब 1 2 3।
एंड then 33 question की बात करेंगे, bank rate is the rate at which the RBI extends credit to the, जो बैंक रेट है रे, वो रेट होती है जो आरबीआई एक्सटेंड्स करता है credit to the foreign countries, public, agriculture and commercial bank. So ये आंसर होगा, जो बैंक रेट होता है वो एक प्रकार का वो रेट होता है जो आरबीआई एक्सटेंड करता है क्रेडिट टू, uh, कमर्शियल बैंक्स, ठीक है। अच्छा, 34 वाला आंसर क्वेश्चन है वह है the open market operations refers to the sale and purchase by the RBI. जो ओपन मार्केट ऑपरेशन है वो रिफर किया जाता है सेल और परचेस के लिए by the RBI, foreign exchange, gold, government securities and iron and steel. इसका आंसर जो होगा कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। हाँ, the Reserve Bank of India bulletin is published every, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो बुलेटिन है वो हमें कब रिलीज होता है? क्या फोर्थ नाइट को होता है, मंथ में होता है, 6 मंथ में होता है या ईयरली होता है? तो इसका आंसर होगा 6 मंथ में जो रिजर्व बैंक की बुलेटिन है उसको पब्लिश किया जाता है एवरी 6 मंथ में। Which of the following is not an indigenous bank? इनमें से कौन सा इंडिजीनियस बैंक नहीं है? तो क्षितिज, सराफ, महाजन और लैंड डेवलपमेंट बैंक जो है वो इंडिजीनियस बैंक नहीं है, ठीक है। जो बाकी के 3 बैंक्स हैं इनको क्या बोला जाता है? इंडिजीनियस बैंक बोला जाता है, देसी बैंक भी बोला जाता है। 37 का जो बात करेंगे क्वेश्चन की, indigenous banks are under the direct control of the, जो इंडिजीनियस बैंक है वो डायरेक्ट किसके कंट्रोल में आते हैं? आरबीआई के, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, आरआरबी के, नन ऑफ दिस। तो इसका आंसर होगा नन ऑफ दिस। क्यों? क्योंकि जो RBI, State Bank of India, RRB है ये तो, अ, इंडिजीनियस बैंक है ही नहीं, है ना। तो इसका आंसर नन ऑफ दिस हो जाएगा। Then who fixes the R E repo rate in India? Repo rate कौन फिक्स करता है इंडिया में? आईएमएफ, आरबीआई, डब्ल्यूटीओ, सेबी। तो क्या आएगा? आरबीआई जो है रेपो रेट को फिक्स करता है इंडिया में। The CRR cash reserve ratio is a tool of, जो कैश रिजर्व रेशियो है वो किस क्या टूल है? Fiscal policy, tax policy, agricultural policy, monetary policy. इसका आंसर आएगा मॉनिटरी पॉलिसी का ये एक टूल है। And indirect instrument of monetary policy is, ये इनडायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट मॉनिटरी पॉलिसी का क्या है? स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो, ठीक है, CRR, cash reserve ratio, open market operations और बैंक रेट। तो इसका आंसर होगा ओपन मार्केट ऑपरेशंस। ठीक है, the, the market system where there are only two buyers facing a large number of sellers is, मतलब कि, अ, क्या कहते हैं, एक ऐसा मार्केट जहाँ पे दो बायर्स हों, ठीक है, अ, दो बायर्स हों और बहुत सारे सेलर्स हों, तो उसको क्या बोलेंगे? क्या मोनोपोली बोलेंगे? नहीं। डायोपोली बोलेंगे? नहीं। ड-, डायोप्सोनी बोलेंगे? यस, इसको बोलेंगे डायोप्सोनी, ठीक है, जहाँ पे लार्ज नंबर में सेलर हों और टू बायर्स हों, ठीक है। एंड देन 42 क्वेश्चन की बात करेंगे, which is not, is the following is not a component of foreign exchange reserve in India.
क्या कंपोनेंट नहीं है foreign exchange reserve in India में? S C R holding of government, foreign exchange assets of R R B, फिर आर आर आई, ठीक है, फिर gold stock of R R B I, फिर then there R B I यहाँ पे, ठीक है, R B I, foreign exchange assets of government. तो ये आ जाएगा इसका answer foreign exchange assets of government. Then next बात करेंगे the most appropriate measure of countries economic growth. जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मेजर है कंट्रीज इकोनॉमिक ग्रोथ का वो क्या है? Net domestic product, gross domestic product, net national product और पर कैपिटा रियल इनकम। तो इसका आंसर होगा per capita real income. The economy where the factors of production owned individually is socialist, capitalist, mix and none. तो इसका आंसर होगा कैपिटलिस्ट, ठीक है। एंड द नेक्स्ट 45 क्वेश्चन की बात करेंगे वो है the committee that examined and suggested financial reforms. कौन सी कमिटी है जो कि सजेस्ट करती है और एग्जामिन करती है? भागवती कमिटी, चलिया कमिटी, अब्बो अब्बुद हुसैन कमिटी, नरसिम्हा कमिटी। तो इसका आंसर होगा Narasimha committee. What should India do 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 to get the full benefits of its demographic dividend? तो इसका ऑप्शन दिया है introducing more social security scheme, promoting skill uh, development, promoting skill development, privatization of higher education, reducing reform infant mortality. तो क्या होगा इसका? प्रमोटिंग स्किल डेवलपमेंट, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है economic liberalisation in India started with. Economic liberalisation है इंडिया में वो स्टार्ट कब हुआ था? स्टार्टेड विद किसके साथ स्टार्ट हुआ था? Significant reduction in tax rates, the convertibility of India Indian rupee, doing away the procedure procedure uh, investment, substantial changes in industrial licensing policy. तो इसका आंसर होगा substantial changes in industrial licensing policy. जो क्वेश्चन एट क्वेश्चन नंबर 48 है वो है the positional average is given by. जो पोजिशनल एवरेज है वो किसने दिया था, किसके द्वारा दिया गया था? स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है, कि मीन्स डेविएशन, मीडियन और मीन। तो ये है मीडियन इसका आंसर। फिर which one of the following formulates the fiscal policy in India? Formulate formulate fiscal policy in India, planning commission, RBI, ministry of finance, finance commission. तो इसका आंसर होगा ministry of finance. When did India become a member of the International Monetary Fund? तो कब इंडिया जो है वो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का मेंबर बना? 1947, 1951, 1952 और 1945। तो ये 1945 में जो इंडिया है वो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का क्या बन गया, वो मेंबर बना। तो आई थिंक सो आप लोगों को यहाँ तक कोई क्वेश्चन में सम क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। ये जो क्वेश्चंस हैं एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, सो आप इनको बहुत अच्छे से पढ़िएगा, है ना, और नोट भी कर लीजिएगा, है ना, क्योंकि आपको फिर एग्ज़ाम में पढ़ के इसको रिवीजन करके जाएँ, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस आपके, है ना। तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करें। इसके अलावा वीडियो को कमेंट करके बताएं कैसा लगा आपको वीडियो। और आप हम हमारे जो प्ले स्टोर से जाकर इसको एग्रीकल्चर एंड जीके के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको, आपको एग्रीकल्चर एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी और पीडीएफ भी आपको वहीं पे प्रोवाइड होगा। So thank you.